Hey guys, welcome back to my YouTube channel. This is Ankush Sharma and you are watching my another new video. आज की वीडियो में मैं जिस बाइक की वीडियो बना रहा हूँ उस बाइक को किसी भी इंट्रोडक्शन की कोई ज़रूरत नहीं है। ये हम इंडियंस की बुलेट के बाद फेवरेट बाइक है और इसकी इतनी यूनिट सेल्स होती है मंथली जितनी Hero की टोटल बाइक्स की पूरी सेल नहीं होती होगी। और ये बाई भाई ने थोड़ी बहुत मॉडिफाई भी करा रखी है। हालांकि इसमें स्कोप इतना होता है मॉडिफिकेशन का कि आप शुरू से लेकर लास्ट तक इसके हर पार्ट को मॉडिफाई करा सकते हैं। तो इस वीडियो में ना मैं इसका एक ओनरशिप रिव्यू शेयर करूंगा कि इसमें क्या क्या भाई को कमियां लगी, क्या क्या इसकी अच्छी बातें लगी। तो चलिए इसके ओनर से मिलवाता हूँ। ये हमारे विकास भाई। विकास तो विकास भाई, आपने Splendor ही क्यों ली?
हेलो दोस्तों, भैया सारी बात ये है कि सब क्या है कि मतलब इसको चाहे आप पहाड़ी उसमें ले जाओ, चाहे अपने लोकल में चलाओ, चाहे हाईवे पे चलाओ, एवरेज से लेके मतलब ये बाइक ऐसी है, बुलेट को दूर से लोग कहते हैं कि हाँ भाई बुलेट जा रही है, पर Splendor को लोग खड़े होके देखते हैं कि हाँ भाई कैसी Splendor है ये, चाहे Splendor पुरानी हो या नहीं हो।
हम्म। और वैसे भी ना जब Hero ने Hero होंडा ने मतलब ये लॉन्च की थी नाइनटीन नाइंटी फोर में या शायद नाइनटीन नाइंटी एट में, तब से इसका कुछ भी ऐसा मेजर अपडेट नहीं किया है।
जी
हालांकि Splendor के ना काफ़ी और मॉडल्स कंपनी ने उतारने की कोशिश करी बट वो सारे फ्लॉप हो गए। यही सेम डिज़ाइन अब तक चलता आ रहा है।
जी, आप यकीन नहीं करोगे, मैंने ये बाइक जब ली थी जब बी एक्स सिक्स आ चुकी थी, उसके बाद भी फिर मैंने ये वाली बाइक ली है क्योंकि इसमें नॉर्मली किक और सेल्फ स्टार्ट है।
अच्छा, और इसमें भाई ने थोड़ी बहुत मॉडिफिकेशन करा रखी है। जैसे ये देखिए लाइट, इसमें एल ई डी लाइट लगवा रखी है और ये पी सी आर लाइट का भी काम करती है। और ये लो बीम और हाई बीम, हालांकि ये आफ्टर मार्केट चीज़ें होती है तो आप देख सकते हैं इसका लेंस कैसे ब्लर हो गया, बट हाँ ठीक है, अच्छी लगती है जब ये चलती है। और इस पर स्मोक रैपिंग करवा रखी है आपने, है ना?
जी।
इससे पेंट की प्रोटेक्शन हो जाती है। और जब हम
पेंट की प्रोटेक्शन और मतलब साफ करने के बाद इसको थोड़ा अच्छे से रमिंग करते हैं तो चमक अच्छ, अच्छी आ जाती है इसमें काफ़ी।
बट ना इसका एक नेगेटिव पॉइंट होता है, जैसे आप ये देखिए यहाँ पे ये जो आपको ब्लेड की लाइनिंग दिख रही होगी, जब ये स्मोक रैपिंग उतरेगी ना तो यहाँ पे आपको क्लियर स्क्रैच विजिबल होगा पूरा। क्या आपको पता था विकास भाई ये करवाने से पहले?
जी माइनर माइनर चीज़ें तो कोई देखता ही नहीं है ना। अभी
उस टाइम उस टाइम पे आपने करवा लिया, बट आप जब भी इसको उतारोगे आप देखना।
अब आप यकीन नहीं करोगे, ये मैंने बाइक ली थी दो हज़ार उन्नीस में, और मतलब जब मैंने इसके ऊपर टेपिंग करवाई थी, मतलब उसके बाद इसमें कोई खर्चा करने की मेरे को जरूरत नहीं पड़ी।
हम्म। और जैसे आजकल ये हटवा देते हैं कैरियर पीछे का, आपने नहीं सोचा ये हटवा दूं या मैं चेंज करवा दूं अच्छा लगेगा?
नहीं नहीं नहीं, ये सिर्फ <laughs> फुकरेपंती वाली बात होती है, नहीं तो इससे बेटर तो गार्ड तो कुछ होता ही नहीं है।
ये ना वैसे काफ़ी आपकी हेल्प करता है, जैसे पीछे भी बाइक कहीं से टकराती नहीं है और इस पर आप सामान वगैरह रख के, काफ़ी प्रैक्टिकल चीज़ है मतलब ये।
जी देखो, आप यकीन नहीं करोगे, बुलेट पे मैक्सिमम चार आदमी बैठ जाते हैं अगर फर्स्ट फुसा के बैठे भी तो, और अगले को फिर भारी बाइक संभालने के लिए भी चाहिए।
हम्म। हाँ, और उसकी टंकी थोड़ी चौड़ी है तो ना उस पर पैर अड़ता है, ब्रेक वगैरह गियर लगाने में दिक्कत आती है।
बिल्कुल। हाँ, और जैसे Splendor है, आप यकीन नहीं करोगे, हम इसमें छः छः लोग भी बैठे हैं।
हाँ।
अगर हम इसको हटा देते हैं, अगर वो जो ब्लैक वाला जो आप कह रहे हो छोटा सिंपल सा, उसमें बेशक बाइक की सौ पड़ती हो, पर ये मजबूती कम हो जाती है।
हम्म। मजबूती कम हो जाती है।
अब एक बात बताइए, हमारे यार दोस्त यहाँ तक बैठ जाते हैं ऐसे पकड़ पकड़ के, फिर भी ये बाइक ऐसी है लोड नहीं मानती बिल्कुल भी।
<laughs> अब भाई ये बताओ आपने चला कितनी दी है ये? अब मीटर में तो शो कर रहा है सत्रह हज़ार समथिंग, बट एक्चुअल में कितनी चली हुई है ये?
जी एक्चुअल में तो भाई ये कम से कम पैंतीस प्लस चल चुकी है।
तभी आप देख सकते हैं इसका पिछला टायर भाई ने चेंज करा दिया है, क्योंकि इसमें दो पिछहत्तर अठारह टायर आता है और ये तीन सौ अठारह टायर है।
जी
जो फ्रंट में टायर आता है सेम वही टायर रहता है। फ्रंट टायर की कंडीशन तो ठीक है अभी उस हिसाब से।
जी अभी चेंज नहीं करा, वैसे नॉर्मल का नॉर्मल है जो कंपनी फिटेड आया था,
और भाई ने थोड़े बहुत ग्राफिक्स का भी काम करा रखा है, मस्टैंग का, और ये स्ट्राइपिंग और ब्राह्मण लिखवा रखा है, ये भी काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो भाई ये बताओ इसकी जैसे आप सर्विस वगैरह कराते हो, सर्विस में आपको कितनी कॉस्ट आती है?
कुछ भी नहीं, हल्की सी मेहनत
फिर भी कुछ <laughs> खुद ही करते हो?
खुद ही कर लेते हैं।
फिर
वॉशिंग करवानी हो तो घर पे बस पाइप लगाओ, वो साफ करो, हो गई। और बाकी बाकी बात रही इसकी तेल की, तेल आता है मैक्सिमम एक लीटर का, वो भी एक लीटर में मेरे ख्याल से मैक्सिमम लगता नहीं है, थोड़ा ही बहुत लगता है, थोड़ा एक लीटर से।
एक लीटर, हाँ थोड़ा कम लगता है, एक लीटर से नौ सौ एम एल लगता है शायद।
जी इसको बस यहाँ से ऊपर से खोल दो और नीचे इसका एक छोटा स्क्रू होता है, बस उसको खोल के उसका तेल निकाल लो,
हम्म तो भाई सर्विस भी भाई खुद ही करता है घर पे, फिर भी चार सौ पाँच सौ रुपये कुछ तो आता होगा सर्विस।
बस मैक्सिमम, इससे ज़्यादा कुछ नहीं। मतलब एक बार सर्विस करवाओ, तीन महीने के लिए भूल जाओ।
और जैसे ब्रेक पैड वगैरह आपने चेंज कराए हो पैंतीस हज़ार में,
नहीं नहीं नहीं, फ्रंट का भी नहीं करवाया, पर बैक पैनल का करवाया, बैक का करवाया,
बैक का चेंज करवा दिया आपने, ठीक है। तो वो कितने पे चेंज हुआ था?
वो मैक्सिमम डेढ़ सौ दो सौ।
नहीं नहीं वो रेट नहीं, मतलब कितने हज़ार किलोमीटर पे चेंज हुआ था?
ये नापी तो नहीं है भैया, पर काफ़ी टाइम बाद ही चेंज करवाया। मतलब मैंने तीन साल आराम से, मतलब दो हज़ार उन्नीस से मेरे ख्याल से मैंने अभी दो चार महीने पहले ही चेंज करवाया इसको।
बीस एक हज़ार किलोमीटर तो चल गई होगी। हाँ।
ये कुछ भी नहीं, एज it is है।
और चेन सेट वगैरह कुछ ऐसा? बाकी सब कुछ एज it is है, हैं?
आप ये हॉर्न देखोगे, मैंने दो हज़ार उन्नीस में लगवाए थे स्टार्टिंग में ही, और अभी तक साउंड साउंड देखना एक बार आप इसका,
हम्म हम्म भाई वाह क्या साउंड है। <laughs> हालांकि ये रिकमेंडेड नहीं है कि आप छोटी बाइक में इतने बड़े हॉर्न लगाओ, बट पब्लिक हटती नहीं है छोटे हॉर्न से।
हटती नहीं है छोटे वाले पी पी पी, बस पीछे देखेंगे, हाँ चलो यार। इसको करने के बाद थोड़ा हाँ अरे जा तू जा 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 <laughs> ऐसे होता है।
हाँ तो ये होता है भाई। और सर्विस का बता दिया मैंने। और इसमें आपको कोई प्रॉब्लम लगी हो Splendor में?
प्रॉब्लम तो बस यही है, बस थोड़ी बारिश बुरिश आती है तो स्टार्टिंग होने में थोड़ी दिक्कत आती है, और तो कोई प्रॉब्लम है और कोई पानी में तो आराम से निकल जाती है।
और कोई प्रॉब्लम नहीं, पानी वगैरह में तो निकल ही जाती है। हाँ।
मतलब ये बाइक ऐसी है जहाँ पे बुलेट नहीं जाती ना, वहाँ पे ये चली जाती है।
और आप ये बताओ कि स्पीड मतलब आप कितनी मैक्सिमम ले जा चुके हो इसको?
मैक्सिमम मैं इसको लास्ट से लास्ट नाइन्टी प्लस
नाइन्टी प्लस जाती है, उसके बाद नहीं जा पाती है।
नहीं जाती,
पर कई बंदे कमेंट में कहेंगे कि भाई मेरी तो सौ चली जाती है, मेरी एक सौ दस चली जाती है, उनकी पता नहीं कैसे चली जाती है।
<laughs> वो तो अलग ही लेवल के हैं।
<laughs> और भाई इसमें आपने मॉडिफिकेशन का कुछ आगे प्लान किया है कि क्या
आगे प्लान तो भैया
जैसे बंदे क्या करते हैं?
एलॉय व्हील चेंज करवाने की सोच रहा हूँ मैं,
अच्छा, अलॉय व्हील एस वाले या फिर मर्सिडीज वाले?
मर्सिडीज वाले ब्लैक और क्रोम में।
चलो भाई, चलो भाई, वो भी जब अगर भाई अलॉय व्हील अपडेट करेंगे इसमें तो वो भी वीडियो लाने की कोशिश करेंगे।
मतलब गोल्डन लाइन की होती है ना। बिल्कुल आपको ज़रूर बताऊंगा मैं।
और भाई ये आपने ये हुक टाइप का लगा रखा है, इसका क्या पर्पस है आपके लिए?
तो इसका पर्पस देखो, बाइक घरेलू है, घर में भी काम आती है, हमारे भी काम आती है।
हम्म हम्म हाँ
जैसे जो चीज़ हम बैग पे या फिर कहीं और वैसे कैरी नहीं कर पाते, इसको खोलो, टांग दो, चलो भाई।
हाँ।
चलाने में भी इजी और बैठने पीछे वाले को भी इजी और मुझे भी इजी।
और अगर मैं बात करूं माइलेज की तो माइलेज कितनी?
माइलेज सपोज करो अगर आपने सौ रुपये का या दो सौ का पेट्रोल डलवाया ना, आप तीन दिन भूल जाओ कहीं डलवाना भी है, लोकल है।
हम्म मतलब आपने एक बात करूँ तो आपने कभी माइलेज इसकी नापी नहीं है, बट हाँ ये है कि आपको माइलेज अच्छी दे रही है, आप सेटिस्फाइड हो माइलेज से।
नहीं नहीं नहीं, हाँ बिल्कुल सेटिस्फाई। मतलब मैं खुद अपना इसका खर्चा आराम से निकाल लेता हूँ, घर वालों से मांगने की जरूरत नहीं पड़ती।
<laughs> तो भाई ये देख लो, एक तो बाइक की लुक इतनी अच्छी है और ऊपर से माइलेज भी अच्छी है, सर्विस सस्ती है, और क्या लोगे। और जैसे ऐसा मतलब मेरे को पर्सनली फील होता है Splendor थोड़ी हल्की बाइक है, हल्की बाइक है तो उस वजह से ना इसके टायर वगैरह जैसे हाई स्पीड पे आप ब्रेकिंग करते हो तो डिसबैलेंस होने का डर रहता है, उसमें ऐसा नहीं, इसमें ऐसा सिस्टम है।
ये एक सोच की बात है, अभी नहीं, बिल्कुल भी नहीं है। एक बात बताइए, आप उतनी चलाई ना जितना आप कंट्रोल कर पाए, और बाकी जहाँ तक मैंने चलाई तो आराम से मेरे को कंट्रोल भी आ जाती है।
हाँ ये तो है।
ये ना कोई भारीपन है ना और कोई डिसबैलेंस है इसमें।
और आई बी एस टेक्नोलॉजी है इसमें, तो आपको पता है इसका मतलब इंटीग्रेटेड ब्रेकिंग सिस्टम, इसका मतलब अगर आप फ्रंट ब्रेक यूज़ करेंगे तो रियर भी लगेगा और रियर यूज़ करेंगे तो फ्रंट भी लगेगा, तो इससे ब्रेकिंग वैसे ही अच्छी हो जाती है।
हाँ फ्रंट भी लगेगा, बिल्कुल
बाकी चार साल हो गए, चार साल से ऊपर हो गए होंगे बाइक को, आपको इसमें सेल्फ में या किसी भी चीज़ में कोई दिक्कत आई है?
बिल्कुल बिल्कुल भी नहीं। अभी तक सेल्फ ऑन है, ये देखिए सिंगल स्टार्ट में स्टार्ट है,
ये देखिए, और एक बार थोड़ी इंजन की साउंड सुना दीजिए। अब तक इंजन में से मतलब कोई एक्स्ट्रा साउंड नहीं आ रही है, क्लच प्लेट वगैरह सब कुछ ओके है।
नहीं आ रही, बिल्कुल सब ओके। अभी तक कुछ भी करवाने की जरूरत नहीं पड़ी। हालांकि मेरा काम भी थोड़ा वैसे भारी वाला है, इस पर हम ए सी तक लेके गए हैं।
<laughs> तो भाई एक बात बताओ, जो भाई अभी सोच रहे हैं बी एस सिक्स Splendor लेने की, उनके लिए आपकी क्या राय है, क्या आप उनको वो करना चाहोगे? बी एस सिक्स बढ़िया आपके अकॉर्डिंग या बी एस फोर बढ़िया है?
भाई B S four
B S six का ना, क्योंकि सारे पार्ट्स ना मोस्टली हल्के कर दिए हैं इंजन में भी।
हल्के भी कर दिए हैं और मतलब सेंसर इतने दे दिए, आप उसमें देखोगे ना आपको उसमें हाँ छह टाइप के सेंसर है।
हाँ, छह टाइप के सेंसर हैं।
आप जैसे इसमें अगर आप चोक भी लगाना चाहोगे ना तो चोक हम लगा सकते हैं, पर वो <laughs> निकल लगा सकते।
हाँ तो आप लगा सकते हो, लेकिन वो फिर भी कंपनी ने इस हिसाब से उसको एफ आई को प्रोग्राम किया है कि बाइक में चोक लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। हालांकि जिसको फीचर्स चाहिए वो सेंसर्स मतलब वो कर सकता है मेंटेन।
भैया एक बात बताइए, बिना मेहनत के तो खाना भी नहीं खाया जाता।
हाँ
अगर आम को आप लोगे तो पहले उसको छीलोगे, उसको काटोगे, फिर आप खाओगे।
हाँ।
अब ये तो नहीं छिलके समेत खा लोगे।
तो आपकी क्या रिकमेंडेशन है, कोई बी एस सिक्स Splendor लेना चाहता है तो ले सकता है?
मैं तो ये बोलूँगा, वो एक गाना सुना आपने परवेश वर्मा का, मतलब फीचर देख के कार नहीं लेंदे, इंजन तगड़े चक्के ने, वही चीज़ रखो।
हम्म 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 हम्म
फीचर को इतने पीछे मत भागो कि फीचर एक दिन आपको ही बर्बाद कर देगा।
और इंजन इंजन तो इसका है ही बढ़िया, कोई इसमें ऐसी बात नहीं है।
आपने बिल्कुल
तो भाई B S six Splendor भी कोई भाई लेना चाहता है तो वो ले सकता है, बट अगर किसी के पास बी एस फोर है तो वो ज़्यादा बढ़िया है मेरे हिसाब से।
वो ज़्यादा बढ़िया, बिल्कुल।
तो ये थी आज की वीडियो, और अगर कोई कमी पेशी रह गई हो तो भाई आप कमेंट कर सकते हैं। बाकी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना और चैनल सब्सक्राइब कर देना। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।